नमस्कार, TMT News 24 में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं TMT News 24, बाग ने किया दो गोवंश का सिकार। देवलापार, शरत गुपता के रिपोर्ट, देवलापार, रेगुलर वन परिक्षेतर सीमा के अंतरगत आने वाले ग्राम बांदरा के खेत में चर रही गायों को बाग ने बनाया शिकार। अपना शिकार बनाया। जिसके रिपोर्ट दोनों भलावी बंधों ने देवलापार वन परिक्षेतर अधिकारी को दी है। साथ ही अपने नुकसान भरपाई की मांग की है। इस आदिवासी बहुल शेतर में प्राणियों की कतीवी धियां काफी बढ़ गई है। जिस कारण आये दिन किसानों एवं ग्रामीडों में भाय का माहौल काफी बढ़ गया है। अनेकों किसानों का इन जंगली जानवरों की कारण काफी नुक्सान हो रहा है। आए दिन पालतु मवेशियों के सिकार बाग एवं अन्य हिंसक प्राणी द्वारा किये जा रहे हैं। इसका भी नुकसान किसानों को भारी तादाद में हो रहा है। हाल ही में देवलापार वन परिक्षेतर कार्याले में महिला किसान सेख हसमत बी सेख हसन निवासी भाजी मंडी कामठी नाकपूर ने अपने खेत सर्वे नंबर 117 बांदरा में जंगली जानवरो द्वारा दो एकड़ खेत में लगी सेमी फल्ली एवं अन्य फसलों का नुकस में वन विभाग से वन ने पराणियों का खेतों में इवं बस्तियों में प्रवेश ना हो ऐसी उपाई यूजना की जाए यहां भी मांग किसान महिला द्वारा की गई थी